नमस्कार दोस्तों, ये है एक ड्रेसिना वेराइटी का प्लांट, जिसे Song of india के नाम से जानते हैं। ड्रेसिना की कई सारी वैरायटी है, मेरे पास भी इसकी तीन वैरायटी है। आप एक ये वैरायटी देख रहे हैं जिसमें वेरिकेटेड पत्ते हैं, और दूसरी वैरायटी इसकी ये है जो नॉर्मल है, लेकिन ये भी काफ़ी बुशी सा होता है। आप देख लीजिए, ये भी काफ़ी बुशी सा है। और एक ये वैरायटी और तीसरी वैरायटी तीसरी वैरायटी ये है जिसके पत्ते लाल होते हैं। चूँकि ये काफ़ी लेगी सा हो गया है और नीचे में इसके ब्रांचेज निकल रहे हैं अभी, तो मैं कुछ दिनों के बाद इसकी कटिंग करूँगी ताकि नीचे से ये बुशी हो सके। लेकिन अभी मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगी। तो ये तीन वैरायटी की ड्रेसिना मेरे पास है और इस वैरायटी का नाम है Song of india. इस वैरायटी का नाम क्या है मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। अभी मैं सिर्फ इस Song of india पर बनाऊंगी। दोस्तों, हर कोई चाहता है अपने घर में एक ऐसा प्लांट रखे जो कि घर को काफ़ी हरियाली दे, हरा भरा रहे और समय न भी हो तो बिना केयर के भी वो फलता फूलता रहे, मतलब हरा भरा रहे। तो दोस्तों, ड्रेसिना एक ऐसी ही वैरायटी का प्लांट होता है जो कि बिना किसी केयर के हरा भरा रहता है और ड्रेसिना की सारी वैरायटी ऐसी होती है। आज मैं स्पेशली Song of india के बारे में बताना चाहूँगी। इसे मैं चार साल पहले बिल्कुल आप देख सकते हैं कि ये एक बित्ता और दो बित्ता, ये इतना इतना बड़ा मैं इसे लेकर आई थी और मैंने इसे ला करके इस पॉट में लगाया। ये करीब आठ से दस इंच का पॉट है और इसी में लगाकर मैंने इसे बिल्कुल फुल सनलाइट में प्लेस कर दिया और तब से लेकर के आज तक ये वहीं लगा हुआ है और बिना किसी स्पेशल केयर के ये ऐसे ही बढ़ता जा रहा है, हरा भरा हो रहा है। मैं आज तक इसकी कभी कटिंग नहीं की हूँ, लेकिन इस बार मैं सोच रही हूँ कि इसकी कटिंग करके ऊपर के टिप को यहाँ से और यहाँ से और यहाँ से ये तीन ब्रांच को मैं यहाँ यहाँ से काट करके और एक अलग ही पॉट में लगा दूँगी। इससे मल्टीपल होकर के मेरे प्लांट भी ज़्यादा हो जाएंगे और ये प्लांट भी यहाँ से मैं इसे कट करूँगी तो बुशी से हो जाएंगे। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक नया शूट निकल रहा है, तो ठीक उसके ऊपर से मैं कट करूँगी ताकि यहाँ से इसके कई ब्रांच निकल सके और यहाँ भी। तो इस तरह से यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ मैंने एक बार कट किया है शायद, यहाँ इसकी कट आपको दिख रही होगी, यहाँ इसकी कट ये है, यहाँ पर एक बार मैंने कट किया तो यहाँ से देखिए ये चार पांच डालियाँ निकल करके काफ़ी बुशी सा बना दिया है।
तो मैं सबसे पहले इसकी बात करूँ दोस्तों कि इसकी केयर कैसी करनी है तो सबसे पहले मैं मिट्टी की बात करूँगी कि मिट्टी इसकी कैसी होनी चाहिए। तो मैं जैसा कि हर प्लांट के बारे में बताती हूँ कि हर प्लांट के लिए मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए, क्योंकि मिट्टी में यदि पानी रुकेगा तो मिट्टी की जड़ें तो प्लांट की जड़ें सड़ जाएँगी। पानी जाना चाहिए और पानी जाकर तुरंत नीचे से थोड़ी देर के बाद ही ड्रेन आउट हो जाना चाहिए, ताकि जड़ों को पानी मिल तो जाए लेकिन जड़ के पास पानी जमा ना हो और उसे सड़ाए नहीं। तो हर प्लांट के लिए मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जो वेल ड्रेन हो और मिट्टी कैसी बननी चाहिए। तो मैं जैसे हर प्लांट के लिए बताती हूँ कि फिफ्टी परसेंट तो सॉइल होना ही चाहिए, उसमें ट्वेंटी परसेंट रेत हो या फिर कोकोपीट हो और ट्वेंटी परसेंट उसमें वर्मी कंपोस्ट हो या गोबर की खाद हो, cow dung compost. Cow dung compost हो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जितने भी डेकोरेटिव प्लांट होते हैं या क्रोटॉन होते हैं जो पत्तियों वाले होते हैं जिसमें फूल नहीं खिलते हैं, तो ये पत्तियां ही उनकी खूबसूरती होती है। तो अच्छी पत्तियों के लिए नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र होना चाहिए और काउ डंग कंपोस्ट बहुत ही ज़्यादा नाइट्रोजन वाला होता है, इसलिए आप, आपके पास यदि गोबर की खाद हो तो आप उसी को ट्वेंटी परसेंट यूज़ करें। नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप उसमें वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। मैं ज़्यादातर वर्मी कंपोस्ट का ही यूज़ करती हूँ। कभी-कभी दूध वाले भैया से मुझे मिल जाता है गोबर की खाद तो मैं वो डाल देती हूँ, लेकिन ज़्यादातर मैं वर्मी कंपोस्ट ही यूज़ करती हूँ। तो इसमें भी मैंने वर्मी कंपोस्ट ही यूज़ किया और देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी अच्छी ग्रीन और वेरीगेटेड है और हर ब्रांच से देखिए जहाँ से भी है तो यहाँ से ये बुशी सा निकल रहे हैं। तो बात मिट्टी की हो गई। अब इसमें बात है कि इसमें फर्टिलाइज़र की। तो मैं बिल्कुल भी इसमें महीने महीने फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ, मैं साल में दो बार ही इसमें फर्टिलाइज़र देती हूँ और वो समय होता है एक अक्टूबर का और दूसरा होता है फरवरी का। तो अक्टूबर में मैंने बारिशों के बाद अक्टूबर में मैंने इसमें खाद डाल दिया था, उसमें मैंने इसमें गोबर की खाद डाली थी। और अभी फरवरी है, लास्ट होने वाला है, तो आज मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट डालूँगी। आपके साथ शेयर करती हूँ कि किस तरह मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट डालूँगी। देखिए ये आठ से दस इंच का ही पॉट है, तो मैं इसमें एक मुट्ठी और एक और दो मुट्ठी, बस इतना ही डालूँगी। इतना ही डालकर मैं इसे अच्छी तरह से गुड़ाई कर दूँगी ताकि ये मिट्टी में अच्छे से मिल जाए। और ऊपर मैंने थोड़ी सी इसमें वाटरिंग कर दी थी, इसलिए मिट्टी इसकी थोड़ी सी गीली है। यदि आप सूखे में डालते हैं तो सूखे में डालने के बाद गुड़ाई कर दें और गुड़ाई करने के बाद आप उसमें अच्छे से वाटरिंग कर दें। वाटरिंग इतनी अच्छे से करें कि वो गमले के नीचे से पानी निकल आए। तो इस तरह से इन्हें पूरी तरह से पोषकता मिल जाएगी और फिर ये अच्छे से अभी से लेकर के पूरे बरसात अच्छे से चलेंगे और बरसात के बाद फिर आप सितंबर या अक्टूबर में इसमें फर्टिलाइज़र दीजिए।
आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें कहीं कहीं इनकी जड़ें निकली हुई है। जब मैंने गुड़ाई की तो इनकी जड़ें निकल आई, क्योंकि चार साल से ये इसी पॉट में लगा हुआ है। इन्हें बहुत जल्दी रिपोर्टिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप एक बार इन्हें लगा दें और तीन चार साल तक निश्चिंत हो जाएँ, क्योंकि ये पौधा ऐसा है जिन्हें रूट बाउंड ज़्यादा पसंद होता है। इनकी रूट बाउंड हो जाती है। आप ऊपर से गुड़ाई करते रहिए और इनके जो फीडर रूट है छोटे छोटे से, उनकी आप कटिंग करते रहिए तो ये अच्छे से चलते रहेंगे। मैंने भी इसकी गुड़ाई की है और बहुत सारे इनके छोटे छोटे रूट्स आप देख सकते हैं जो कट कर ऊपर आ गए हैं। फिर से नई रूट निकल आएँगी और ये अच्छे से बढ़ते रहेंगे। तो आपको सालों साल या हर साल इसे रिपोर्टिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, ये ऐसे प्लांट हैं कि इनमें किसी तरह से कोई भी कीट पतंगों का अटैक नहीं होता है। मैंने तो आज तक नहीं देखा है। आप देख सकते हैं कि मेरे पत्ते, मेरे ये पौधे जो हैं ये कितने स्वस्थ हैं और मैंने इसमें कोई भी बहुत ज़्यादा केयर नहीं ली है। मैं ला करके इसे ऐसी जगह प्लेस कर दी थी जहाँ पर कि सुबह सात बजे से लेकर शाम के तीन से चार बजे तक कंटिन्यूअस डायरेक्ट सनलाइट आती है। तो इसकी भी आपको टेंशन नहीं लेना है कि इसे कहाँ प्लेस करें। आप चाहें तो इसे इंडोर रख लीजिए, लेकिन ब्राइट लाइट हो। आप इसे शेडी एरिया में लग दी, रख दीजिए जहाँ आधे दिन की धूप आती हो और आधे दिन की शेड आती हो। और आप चाहें तो इसे फुल सनलाइट में दिन भर के लिए भी रख दें। ये देख रहे हैं दोस्तों, मेरा ये ऐसा ही प्लांट है जो कि मैंने इसे पूरी तरह से फुल सनलाइट में मैंने रखा हुआ था। आपको मैं इसका प्लेस भी दिखा देती हूँ जहाँ मैंने इसे रखा था। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे यहाँ पर प्लेस किया था। यहाँ दिन भर की धूप आती है। ये मेरा टेरेस का ऐसा प्लेस है जहाँ पर नीचे से सड़क से इसकी ब्यूटी दिखलाई देती है। तो मैंने इसे इस जगह प्लेस किया था और यहाँ पर ये साउथ फेस एरिया है, तो दिन भर की यहाँ धूप आती है और शाम को सूरज ढलने तक यहाँ धूप रहती है। तो आपको इसके लिए भी टेंशन नहीं लेना है कि आप इसे कहाँ रखें, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आप कहीं भी इसे प्लेस कर देंगे, ये इसी तरह से हरे भरे रहेंगे और ऐसे ही बढ़ते रहेंगे। आप चाहे इन्हें कटिंग करें या ना करें। मैंने तो सिर्फ एक ही ब्रांच को कटिंग किया था और ये इतने बुशी हो गए हैं, लेकिन मैंने बाकी दूसरे तीसरे किसी ब्रांच को कट नहीं किया था ये चार सालों में। तो देखिए कितने अच्छे से बढ़ गए हैं, इनकी लंबाई भी अच्छे से बढ़ गई है और काफ़ी ये बुशी से हो गए हैं। तो ये इनकी खूबसूरती बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आप भी इन्हें एक बार लगाएं और लगाकर इन्हें भूल जाएं। तो दोस्तों, आप चाहते हैं कि आपके घर में भी हरियाली बनी रहे और ऐसे ही खूबसूरत पत्तों वाले वाला प्लांट आपके यहाँ रहे, तो आप डेफिनेटली इस ड्रेसिना के इस वैरायटी को, Song of india को अपने गार्डन में जगह दे सकते हैं और जगह देकर आप अपने गार्डन की सुंदरता भी बढ़ा सकते हैं। आप बिल्कुल टेंशन फ्री भी रख सकते हैं और देखिए ये कितने अच्छे से बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी यह वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay friends, thank you.